पृथ्वी के फेफड़े किसे कहते हैं और क्यों? अमेज़न के वर्षावनों को जलवायु विशेषज्ञ धरती के फेफड़े कहते हैं और ऐसा इसलिए है क्योंकि 20 परसेंट ऑक्सीजन विश्व का इन्हीं अमेज़न के जंगलों से प्राप्त किया जाता है। लेकिन बीते कुछ दशकों में खेती अब इन फेफड़ों को निचोड़ रही है। कोलंबिया भी इससे अछूता नहीं है। लैटिन अमेरिका के बड़े हिस्से में फैले ये वर्षावन कार्बन डाइऑक्साइड को सोखते हैं और हमें सांस लेने के लिए शुद्ध ऑक्सीजन देते हैं। लेकिन दक्षिण कोलंबिया में एक नदी को देखें तो पता चलता है कि वर्षावन किस मुश्किल में हैं। हर दिन दर्जनों लोग वर्षावन की लकड़ी को जहाज़ पर चढ़ाते हैं। पचास टन भारी बढ़िया लकड़ी इस गैरकानूनी तस्करी से सब पैसा कमाते हैं। नदी पर बने इस पोर्ट पर कोई रोक टोक नहीं है। लकड़ी माफिया इसी बात का फ़ायदा उठा रहे हैं। तस्कर बने समस्या। यह इलाका पास के नेशनल पार्क के रेंजरों के अधिकार क्षेत्र से बाहर है। लेकिन रेंजर जानते हैं कि लकड़ी माफिया चिरबीकेटे नेशनल पार्क के लिए भी खतरा हैं। नेशनल पार्क के अधिकारी कार्लोस पाएज़ के मुताबिक पाँच साल पहले तक लकड़ी तस्कर पार्क से 30 किलोमीटर दूर रहते थे। आज महज 10 किलोमीटर की दूरी पर पेड़ काटे जा रहे हैं। आप देख सकते हैं कि हालात बद से बदतर हो रहे हैं। पेड़ों की कटाई, गैरकानूनी ढंग से कोकोआ उगाना और अति खेती, ये सब पार्क के लिए खतरा बने हुए हैं। अमेज़न वर्षावनों की रक्षा। चारे के चक्कर में। अमेज़न के काकेटा इलाके में खेती जंगल के बड़े इलाके को निगल चुकी है। एक दिक्कत यह है कि स्थानीय लोग अपनी ज़मीन पर मौजूद संसाधनों का सही से इस्तेमाल नहीं करते। यही वजह है कि जहां कभी जैव विविधता से भरा वर्षावन हुआ करता था, आज वहां सिर्फ घास के मैदान दिखते हैं। जंगल की इस बदहाली के लिए सबसे ज़्यादा जिम्मेदार हैं चरवाहे। हालात बदलने के लिए जर्मन अंतर्राष्ट्रीय सहयोग संस्था जीआईजेड यहाँ नौ पायलट प्रोजेक्टों को वित्तीय मदद दे रही है। यह सब पार्क के करीब हैं। पायलट प्रोजेक्ट लीडर टांगमार मारमोन के मुताबिक लोगों को समझाना वाकई बड़ी चुनौती है। यहाँ जंगलों की कटाई की परवाह कोई नहीं करता। लोग यहाँ पर्यावरण के लिहाज से नहीं सोचते। उनके लिए ये सिर्फ पेड़ हैं, राय के पेड़। हम उन्हें यह समझाने की कोशिश कर रहे हैं कि निवेश के ज़रिए वे ज़्यादा कमा सकते हैं।